हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome to Divya blog and food. और आज मैं आप लोग के साथ share कर रही हूँ एक कप दलिया से बनने वाली बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता, हेल्दी, टेस्टी और यम्मी सा नाश्ता। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कप दलिया को तीन से चार घंटे के लिए मैंने वॉश कर लिया था, अच्छी तरह से वॉश करके सोक करने के लिए छोड़ दिया था। और ये देखिए, इसको हाथों से इस तरह से मैसेंगे तो मैश हो जा रहा है। इसका मतलब हमारा दलिया बिल्कुल रेडी है। इसके सारे पानी को हमने निकाल लिया है छान कर। अब मैं इसमें सबसे पहले ऐड कर लूँगी बारीक चॉप onion. अगर आप onion पसंद नहीं करते तो आप नहीं भी डाल सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। एक कटोरी मैंने यहाँ पे धनिया के पत्ते ऐड कर ली हूँ। वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे green chilli, हल्दी पाउडर, lal mirch powder, धनिया और यहाँ पे मैं खड़े souff, साबुत souff यूज़ कर रही हूँ, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पे मैं जीरा पाउडर और amchur powder डालकर अच्छी तरह से सारे मसालों को मिक्स कर लेंगे। इस तरह से हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। सारे मसालों को अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है ताकि हमारे दलिए में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून यहाँ पे कॉर्नफ्लोर मैं यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पे और एक टेबल स्पून मैं यहाँ पे बेसन ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ पे चाहें तो बॉयल्ड आलू भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपकी बाइंडिंग अच्छी नहीं हो रही है तो आप आलू भी डाल सकते हैं और salt डालकर अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। एक डो बना लेना है। तो देखिए मेरा डो बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाएँगे। हाथ पे मैंने ऑयल को ग्रीस कर लिया था अच्छी तरह से ताकि ये चिपके नहीं। और इसे टिक्की का शेप देंगे हम। इसको आप लोग दलिए का cutlets भी बोल सकते हैं, दलिए का कबाब भी बोल सकते हैं, दलिए की टिक्की भी बोल सकते हैं। तो देख सकते हैं ये जो हमारी किनारी है वो कितनी इसी टाइप से मैंने सारे टिक्की बना लिए हैं। अब मैंने पैन में ले लिया था ऑयल और इस पर मैं टिक्कियों को रखूँगी। और मैं यहाँ पे सैलो फ्राई कर रही हूँ फ्रेंड्स, आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। और इसे हमें जल्दी से नहीं पलटना है, जब ये हो जाएगा एक साइड से बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा तभी आप इसको पलटें, नहीं तो ये टूट जाएगा। तो देख सकते हैं एक तरफ से बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे सारी टिक्कियों को पलट लेंगे इस तरह से। और ये बहुत ही हेल्दी होता है फ्रेंड्स दलिया। आप इसको इस तरह से बनाकर आप इसको लंच में, breakfast में, स्नैक्स टाइम में आप इसको खा सकते हैं। बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा कितना अच्छा कलर आया है टिक्कियों का। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और देख सकते हैं आप, थोड़े से ही तेल में सारी टिक्कियाँ हमारी हो गई है। सबको निकाल लेंगे हम और कितना अच्छा ब्राउनिश कलर आया है। और ये जो तेल हमारा बचा हुआ है, वो बचे हुए और भी जो कबाब हैं, वो सारे कबाब को मैं सेलो फ्राई कर लूँगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को। और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। और यहाँ पे देखिए, मैं आपको तोड़ कर भी दिखा रही हूँ। बाहर से बहुत ही क्रिस्पी बना था फ्रेंड्स। Thanks for watching.